देख रहे हैं आप E1 News TV और मैं हूँ मेघा नमस्कार बहुत स्वागत है आपका दॉक्टर सुनीता वर्मा ने मुख्य अतितियों के रूप में शिर्कत की दीप्रज्वलन के साध समारों का शुबारंब हुआ सविता वर्मा ने मुख्य अतितियों का स्वागत किया आयोज़क के डॉक्टर प्रीमलता वर्मा और सुनीता सोनी ने भव्य समारों का आयोज़न विनोत कुमार वर्मा, महेश वर्मा और आनन्द सोनी के सहयोग से किया और बताया इसका मूल देश्य समाज की महिला वर्ग को आगे लाना है तदा समाज की महिलाओं को प्रेरित करना है सबसे पहले मुख्य अतिती के स्वागत के वश्वद विदूशी महिलाओं को सम्मान किया गया प्रसिद कवियत्री कांता वर्मा ने सम्मिधान और बेटी पर अपनी कविता प्रस्तूत की मन्जू ने हम सुनार हैं गीत प्रस्तूत किया इसी कड़ी में अनेक कवित्रियों ने अपनी रचनाओं से शोताओं का मन मुह लिया तो मृत्य प्रस्तूती ने सब को जूमने पर मजबूर कर दिया महेश ज्री वर्मा और आनंद सोनी और विनोद कुमार वर्मा ने अपने विचार प्रस्तूत कर महिलाओं को आगे बढ़ने के लिए प्ररित किया केलाश सोनी ने अपने संबोधन में कहा कि ये समारो अपने आप में अद्वीतिय है जिसमें महिलाओं को आगे आने के लिए प्ररित किया है सविता ने कहा कि जहां नारी के सम्मान में समारो अयुजित किया जाए मैं वहाँ धहरदून से दूर भी रहूं तो भी जरूर आउंगी और कहा मैं भविश में जिस किसी को भी मेरे सयोग की अवशक्ता होगी मैं तयार रहूंगी और भवे कारेक्रम की प्रशन सागी सुनिता ने बताया कि IAS के पद पर रहते हुए मैंने हमेशों नारी उथान में सायोग दिया है समाज के उथान के लिए सिक्षा की सबसे जादा वशक्ता है शिक्षा से ही हम सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं नारी शक्ती का ऐसा भव्य मेला देखकर मैं भाब विभोर हो गई हूँ और आयोजको को इस से पहल के लिए उन्हें शुब कामना के साथ धनिवाद देती हूँ मुख्य अतिती केलाश सोनी ने कहा कि आज की नारी किसी से कम नहीं है नारी ही है जो परिवार को बांदने की क्षमता रखती है एस आयजन के लिए उन्होंने आजको की प्रशंसा भी की इसी कड़ी में मुख्य अति थी मीनाक्षी ने कहा कि नारी उत्थान के लिए इस प्रकार के कारेक्रम होते रहने चौहिए और जज के पद पर नव चौईनीत प्रेंका ने कहा कि यदि सभी बच्चे माता पिता के बताय रास्ते पर चले तो दुनिया की कोई भी ताकत लक्ष प्राप्ती में बादा नहीं बन सकती सभी माईलाव ने कारेक्रम की प्रशुनसा की और कहा कि अभी राष्टी और अंतराष्टी इस तर पर भी होगा इसका हम सप्रण लेती हैं नारी शक्ती के स्वादिश्ट खाने और व्यवस्था की प्रशुनसा की समारों के अंत में मुख्या दीथियों को महेश, विनूद वर्मा और आनंद ने स्मृतिचन भेट किया मंचु संचाल अनकवित्री, अर्चना सोनी द्वारा किया अंत में प्रेम लता वर्मा ने सभी का धन्यवाद किया मेरा नाम सीमा सोनी है और मैं CSIT लाइन में कॉर्परेट ट्रेनर हूँ मुझे यहां बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारी कौम इस लाइन में बहुत अच्छा काम कर रही है और आज मुझे बहुत खुशी है कि मुझे इस सम्मान से नवाजा किया है शी वर्मा है मैं ICFS ऑफिसर हूँ 2008 बेज की इस समय में डायरेक्टर फाइनस या आई एफ़े कह सकते हैं ITBP कि हो और बहुत अच्छा लगा मुझे यहां पर आकर क्योंकि 16 Kings का समवान इसका मतलब एक समाज में महिलाों का समवान हो रहा है और जैसे महिलां का समवान हो रहा है या मृलाइं बढ़ रही है और एक तपका पीछे नहीं मतलब यह कि समाज आरे बढ़ रहा है तो मैं सबसे पहले तो मैं इस सम्मान समहारों के सभी आयो जोगों का देल से धन्यवाद करना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे इस लायक समझा, इस सम्मान के लायक और मैं मेरा नाम हंसा वर्मा है, मैं द्रौनाचारे गौर्मेंट कॉलेज में कॉमर्स की असिस्टेंट प्रोफेसर आज़ना अपने समाज की नारीष शक्ति का समस्मान के करने गार हैं हमारा वत्मान एज़न्डा एक दूसरे से मिलना, और हमारे समाज की नारीष शक्ति को विमेंट शिक्रों में अग्लानी गूरी का दिबाने के लिए प्रेडिक करना है आने वाले समय में हम कुछ और एज़ना और ज्यांस सांजा करने का प्रयास करेंगे इसकी हम योजना बना रहेंगे। एक बार मुलमा आप सभी का धन्यवार और कामना करती हूँ कि भविश्य में इसकी शड़ने का नारी शक्ति के उठान के लिए आपका से लोग एवन्स में भिन्दा रहेगा। जै हे शक्त्राई नारी शक्ति जै अध्मीर माराज, जै बिन जै भाराज, सांजल राइटी सबाओ, श्रीमती सबता कपूर जी, बिनाय देवदू, श्रीमती सुनीता बबाँ और विनाक्षि बबाँ, सभी उपस्ति देवियों और सर्जिनों का हम पहले दिल से साद़त क लगने हम हमारे समाज की कामकारी शक्त्राईयों का बंचे प्याने जा रहे हैं, आज हमें खुशी है कि समाज के विविंग गर्णमान देविदू, इस समय को रिखाल करके, और ऐसे अच्छे कार्किन की रचना, बढ़ी बाद, और इस योगदाम के लिए सब से खेले हम सा करना चाहिए और साथ में अभी के लिए इतना ही, आप बने रहे वन यूस के साथ, नमस्कार